कैसे हो मेरे प्यारे बच्चों? अंकित सर, इधर दो तीन दिन से बच्चों के बहुत फ़ोन मैसेज आ रहे हैं और क्लास में घुसो उसके पहले ही बोलते थे सर नीट होगा कब?
जी सर। जी।
तो हम ये कहना चाहेंगे, अच्छा इसका रीजन क्या है कि सोशल मीडिया पे बहुत खबरें आ रही हैं, जरा बताइए क्या क्या खबरें आई हैं।
जी जी। सर हम लोगों ने जब सर्च किया तो सोशल मीडिया में ऐसे बहुत सारे आर्टिकल्स हैं जिसमें हम लोगों ने देखा न्यूज़ 18 में लिखा है कि वेबसाइट अपडेट हो गई है और नोटिफिकेशन बहुत जल्द आ सकता है।
और ये बात बिल्कुल सही है, इस इस बात पे हम भी मुहर लगा रहे हैं कि वेबसाइट अपडेट होने का मतलब है कि पुरानी चीजें हटाना है और नई चीजें ऐड करनी है।
अच्छा सर। मतलब कुछ नया आना है।
और आईआईटी का जब नोटिफिकेशन आया था तो तब भी ऐसे ही हुआ था।
अच्छा सर।
तो ये बात तो बच्चों बिल्कुल सही है कि वेबसाइट अपडेट हो रही है, आपका नोटिफिकेशन जल्दी आने वाला है, इसमें कोई दो राय नहीं।
और इवन जी न्यूज़ के में तो बताया गया सर कि जो नीट का नोटिफिकेशन है वो अपकमिंग वीक में आ जाएगा।
बिल्कुल ठीक बात है, क्योंकि इन लोगों ने भी बात की होगी तो अपकमिंग वीक में नोटिफिकेशन तो आ ही जाना चाहिए।
हाँ। सर ये जो आर्टिकल है कि जुलाई के फर्स्ट वीक में एग्जाम हो सकता है, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
अंकित सर, पहली बात तो यह है कि तीन जुलाई को शायद आईआईटी का पेपर है और अभी हम कुछ नहीं कर सकते क्योंकि हम एनटीए के मालिक तो हैं नहीं, न डायरेक्टर हैं।
जी जी। <laughs> जी।
हम बच्चों से यही कहेंगे कि जब तक एनटीए की साइट पे कोई ऑफिशियल अपडेट ना आ जाए तब तक किसी तरह के र्यूमर में ना पड़े।
हम्म, हम्म, जी।
और बात वही है, युद्ध की तैयारी में लगे रहो, युद्ध की डेट का इंतजार मत करो, युद्ध की डेट भी आएगी, लड़ाई भी करनी और आपको सेलेक्ट भी होना है।
हम्म। सर ये तो सारी सोशल मीडिया की अपडेट्स हम लोगों ने बच्चों से शेयर करी। आप ये बताइए आपके अनुभव के आधार पर नीट 2022 के लिए क्या ओपिनियन है आपका?
अंकित सर, मुझे ऐसा लगता है, जैसा कि फिर से कहेंगे हम एनटीए के डायरेक्टर तो है नहीं, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि नोटिफिकेशन तो नेक्स्ट वीक या नहीं आएगा तो उसके नेक्स्ट वीक में जरूर आ जाएगा।
जी। अच्छा।
पॉइंट नंबर वन।
जी।
दूसरी बात है, जहां तक नीट की बात है, ये जून में तो होने की संभावना नहीं है, लेकिन प्यारे बच्चों आप मान के चलिए जून, तैयारी पूरी कर लीजिए, लेकिन मुझे ऐसा लगता है अंकित सर, जून में भी नीट का पेपर नहीं होना चाहिए।
हम्म।
जो मेरे हिसाब से डेट होगी ये पंद्रह जुलाई या पंद्रह जुलाई के बाद, या सोशल मीडिया में जो एक अपडेट चल रहा सत्रह जुलाई सत्रह जुलाई, हो सकता हो जाए, ठीक है ना, लेकिन जून में तो नीट का पेपर नहीं होगा।
मतलब मिड जुलाई के बाद। जी। हम्म हम्म हम्म।
तो बच्चों ये दो अपडेट है, आपके रजिस्ट्रेशन फॉर्म जल्दी आ सकते हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। और दूसरी बात है कि 30 जून का तक का टाइम आपका सेफ है, इसी मान को तैयारी चली, उसके बाद जितना टाइम एक्स्ट्रा मिल जाए बहुत अच्छा है।
जी। जी बिल्कुल।
थैंक यू सो मच बच्चों फॉर वाचिंग द वीडियो. मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
जय हिंद, जय भारत।